हम ग्रोफ क्यों चाहते हैं, इंसान की फित्रत है वो, नेचर है वो, आपको पाँच इंद्रियों से जो ज्ञानी इंद्रियां बोलते हैं, उन से अगर आप देखोगे, सुनोगे, सूंगोगे, फील करोगे, तो आपको ऐसी दुनिया में कोई चीज नहीं दिखाई देगी, जो कल आज और आने वाले कल सेम हो, सब कुछ परिवर्तनशील है, पता नहीं आपको मालूम है या नहीं, आपकी हर एक सेल साथ साल के अंदर बदल जाती है, बिलियंस ऑफ सेल्स जो हमारा जिससे शरीर बना है, इस प्रोसेस ऑफ ट्रांसफर्मिशन में चलता रहता है, सब आज लिए वो मर्ग तरष्णा हो जाता है, मर्ग तरष्णा का मतलब यह है, मिराच कि मरग जब जब रेतिली जगह पर तो दोड़ता है, पर पानी होता नहीं है, और इसको दोड़ता है, जितना दोड़ता है पानी भी उतना ही, तो जीवन भी कुछ ऐसी ही चीज है, हम क् हम कोई मालूम नहीं है तो हम दोड़ते हैं और कहीं पहुंच नहीं पाते हैं